नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pankaj यादव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Pankaj study centre. जैसा कि जानते हैं कि आप लोगों का एग्जाम एग्जाम जो है कल Social science का एग्जाम है और आपको पता है। तो देखिए दोस्तों, ऐसे में मुझे 2020 का आ चुका है Question और यह वायरल हो चुका है। इसमें से देखिए कि कल कितना Question टकराएगा और कितना नहीं टकराएगा। हमको लगता है कम से कम 10 से 15 Question जरूर टकराएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, ले लेते हैं पहला Question. चलिए, तो पहला Question हमारे पास है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूरों के साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 100 दिनों के लिए। नेक्स्ट Question हमारे पास है, लोकतंत्र जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों इसका सही answer option C, Abraham Lincoln का। ओके दोस्तों, इस सबको बढ़िया से याद कर लीजिए, याद कर लीजिए इसको। Question नंबर 3 है, हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी, सच्चिदानंदन सिन्हा ने। ओके दोस्तों, नेक्स्ट Question, चलिए Question नंबर हम चलते हैं 4 की ओर। सर्वाधिक वर्षा होती है, सर्वाधिक वर्षा होती है यानी कि पूर्णिमा, पूर्णिया में या चेरापूंजी में और ऑप्शन सी कोच्चि में। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी माउसिनराम में। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट Question की ओर चलते हैं। Question नंबर 5, निम्न में से कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? विदेशी ब्रांड नहीं है दोस्तों, विदेशी ब्रांड नहीं है हमारा टाटा जो है ना, ये विदेशी ब्रांड नहीं है। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर 6, मानव पूंजी के प्रमुख घटक है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है इनमें सभी, ज्ञान, कौशल, अनुभव, इनमें से सभी इसका सही आंसर है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर 7, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए तुर्की को कहा जाता है। नेक्स्ट Question, Question नंबर 8 है, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए 15 मार्च 1950 में। चलिए नेक्स्ट Question की ओर चलते हैं। Question नंबर 9, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर वो है 1915 ईस्वी में। ओके दोस्तों, 1915 ईस्वी में। नेक्स्ट Question, Question नंबर 10, पीतल बनाया जाता है, पीतल बनाया जाता है। दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी तांबा और जस्ता दोनों से। नेक्स्ट Question, Question नंबर 11 हमारे पास है, भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 19 है। ओके दोस्तों, फिर अगला Question, Question नंबर 12 है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? कागज का आविष्कार किस देश में हो गया? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए चीन में हुआ। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट Question की ओर चलते हैं। Question नंबर 13, नोबेल पुरस्कार से सम-, सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री है। तो दोस्तों इसका सही answer option A pro Iqbal Yunus. चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर 14 की ओर चलते हैं। Question नंबर 14 है, लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य के अवस-, अवस्थित था? तो दोस्तों इसका सही आंसर है option A Bihar. Next question, question number पंद्रह, दाल किस पौष्टिक अस्त्र का स्रोत है? तो दोस्तों इसका सही आंसर प्रोटीन का है। ओके दोस्तों, यानी ऑप्शन डी बी सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर सोलह, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए जर्मनी में। ओके दोस्तों, नेक्स्ट Question, Question नंबर सत्रह, इनमें से कौन सा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी राजमार्ग संख्या सात ही सबसे लंबा है। ओके दोस्तों, Question नंबर अठारह, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। तो दोस्तों इसको आपको पता है, नेट पर भी सर्च करके देख सकते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन ए मुंबई। सारा का सारा मैं सही बता रहा हूँ दोस्तों। Question नंबर उन्नीस, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? दोस्तों इसका सही answer option A Raja Ram Mohan Roy ने किया। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर बीस, यंग यूरोप का स्थापना कौन था? मतलब कौन यंग यूरोप का स्थापना कौन था? दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मेजनी। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर इक्कीस की ओर चलते हैं। झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। नेक्स्ट Question, Question नंबर बाईस है, काली मिट्टी उपयुक्त है। काली मिट्टी उपयुक्त है ऑप्शन ए में कपास के लिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट Question की ओर चलते हैं। Question नंबर तेईस, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ बिरानवे, ऑप्शन बी में उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन सी में उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन डी में उन्नीस सौ पंचानवे। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी उन्नीस सौ पंचानवे। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर चौबीस की ओर हम चलते हैं। भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप आया था। तो दोस्तों ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौंतीस में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ अड़तालीस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सड़सठ में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ नब्बे में। दोस्तों अत्यंत यानी विनाशकारी भूकंप जो आया था वो आया था दोस्तों ऑप्शन ए यानी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में आया था। चलिए नेक्स्ट Question की ओर चलते हैं। Question नंबर पच्चीस, जवाहर रोजगार योजना लागू हुई। जवाहर रोजगार योजना लागू कब हुआ? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन बी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट Question देखते रहिए कि आपका कितना सही होता है, मिलाते चलिए। नेक्स्ट Question है, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन बी सरपंच होता है। नेक्स्ट Question, Question नंबर सत्ताईस, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है दोस्तों? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी कमल का फूल। दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है ना वो आपको मिल जाए, क्योंकि जो भी एग्जाम होता है उसका आंसर शीट हमारे चैनल पर सबसे पहले उपलब्ध हो जाता है। इसलिए प्लीज़ बेल आइकन को हिट कर लीजिए और ताकि आपका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए मेरे वीडियो का। Question नंबर है अट्ठाईस, सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन सी दो सौ दो हज़ार चौदह ईस्वी में। ओके दोस्तों, Question नंबर चलते हैं लेकर के, Question नंबर ले लेते हैं हम उनतीस। चलिए Question नंबर उनतीस में दे रखा है कि सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन ए इकसठ है। कितनी है दोस्तों? इकसठ। चलिए Question नंबर तीस में इनमें से कौन सी प्राथमिक ऊर्जा नहीं है? ऑप्शन सी विद्युत, ऑप्शन डी कोयला।
तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? देखिए सॉरी, ऑप्शन ए में प्राकृतिक gas, option B petroleum, option C विद्युत, ऑप्शन डी में कोयला। तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन डी कोयला। नेक्स्ट Question, Question नंबर इकतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग कृषि पर आधारित नहीं है? तो दोस्तों इसका सही answer option B cement. Okay दोस्तों, बाकी तो कृषि पर सूती वस्त्र भी, चीनी भी कृषि पर आधारित, जूट का भी खेती होता है, लेकिन सीमेंट कृषि पर आधारित नहीं है। Question नंबर बत्तीस चलते हैं। नेपानगर, नेपानगर प्रसिद्ध है, क्या चीज़ से प्रसिद्ध है दोस्तों? ऑप्शन ए चीनी, चीनी के लिए, ऑप्शन बी सीमेंट के लिए, ऑप्शन सी अखबारी कागज के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर अखबारी कागज के लिए प्रसिद्ध है और ऑप्शन डी सूती कपड़ों के लिए नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, हाँ चलिए नेक्स्ट Question लेते हैं। Question नंबर हम ले लेते हैं तैंतीस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई दोस्तों? तो दोस्तों इसका सही आंसर है यह है अठारह सौ पचास ईस्वी। ओके दोस्तों, चलिए Question नंबर हम अगला ले लेते हैं। Question नंबर चौंतीस में है, 1977 की लोकसभा के चुनाव में किस दल को दल को किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला? दोस्तों ऑप्शन ए में Bharatiya Janata party, option B में जनता पार्टी और ऑप्शन सी में है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और ऑप्शन डी में भारतीय कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी। तो दोस्तों इसका सही answer option B Janata party. दोस्तों वीडियो पसंद आ रही तो लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि लाइक करने से हम मोटिवेट होते हैं दोस्तों, और ये पाँच दस मिनट जाने से आपका कोई समय खराब नहीं हो जाएगा। इतना कुछ सीख लीजिएगा तो आगे भी बढ़ जाइएगा। ओके दोस्तों, और मैं यकीन के साथ हूँ कम से कम दस Question तो आना तय है दोस्तों इसमें से। चलिए नेक्स्ट Question हम लेते हैं, Question नंबर पैंतीस ले लेते हैं। Question नंबर पैंतीस में हम ले लिए हैं कि पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? तो दोस्तों ऑप्शन ए में सैनिक रखने के लिए, ऑप्शन बी में अस्त्र शस्त्र रखने के लिए और ऑप्शन सी में है अनाज रखने के लिए, ऑप्शन डी में पूजा करने के लिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर है पटना में जो गोल घर बनाया था वो था अनाज रखने के लिए बनाया गया था। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट Question लेते हैं। Question नंबर छत्तीस, छत्तीस है, सेफ्टी लैम्प का आविष्कार किसने किया था? हाँ ये तो दोस्तों ये जीके में भी है। ऑप्शन ए में है क्रॉम्पटन ने, ऑप्शन बी में जेम्स हरग्रीव्स ने, ऑप्शन सी में है हम्फ्री डेवी ने, ऑप्शन डी जॉन के ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी हम्फ्री डेवी ने। ओके दोस्तों, चलिए Question नंबर हम आगे लेते हैं। Question नंबर सैंतीस की ओर चलते हैं। लिखा गया Question नंबर सैंतीस में इनमें से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? ऑप्शन ए में आतंकवाद, ऑप्शन बी में सुनामी, ऑप्शन सी में बाढ़, ऑप्शन डी में भूकंप। दोस्तों देखिए, आप प्राकृतिक आपदा सुनामी भी है, भूकंप भी है, बाढ़ भी है, लेकिन आतंकवाद ये प्राकृतिक आपदा में नहीं आता है। ओके दोस्तों, चलिए इसका मतलब सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन ए आतंकवाद। चलिए नेक्स्ट Question, Question नंबर अड़तीस है, भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी 2005 ईस्वी में। ओके दोस्तों, चलिए अगला Question लेते हैं। Question नंबर उनचालीस, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑप्शन ए में है दोस्तों 1917, ऑप्शन बी में 1919 और ऑप्शन सी में 1921 और ऑप्शन डी में है 1923। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1919। माथा दर्द करने लगता बोलते बोलते। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों के लिए तो मेहनत करना पड़ेगा ना यार। वीडियो बनाते ना बहुत मुश्किल से बनता है, तो आप लोग लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए, प्यार जरूर दीजिए, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। Question नंबर चालीस है, मंदार हिल किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ऑप्शन ए में मुंगेर, ऑप्शन बी में भागलपुर, ऑप्शन सी में बांका, ऑप्शन डी में बक्सर। दोस्तों देखिए कुछ बच्चे इसको बांका भी बोलेंगे, हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जिला पूछा जा रहा है तो ये भागलपुर जिला में स्थित है। ओके दोस्तों, तो आज का हमारा वीडियो कैसा लगा अपने लाइक्स और कमेंट के साथ जरूर बताएं, और चैनल पर नया तो बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आपका जो आने वाली जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।